आ भक्तों, आज आपको मैं अतिबला नाम की आयुर्वेदिक औषधि बतलाने जा रहा हूँ। इसे Abutilon indicum भी कहते हैं। तो Abutilon इंडिकन, indicum इसका बोटेनिकल नेम है और यह औषधि इसे संस्कृत में कंघी भी कहा जाता है। ये बला चतुष्ट ग्रुप में आता है, यानी जिसमें महाबला, राजबला, वन्यबला और ये अतिबला है। तो इस पौधे को पहले आप देख लें। यह बरसात के दिनों में उगता है। इसमें पीले फूल आते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये पीले फूल, इसकी पत्तियाँ इस तरह से होती हैं और इसका फल सबसे अजीब होता है। इससे बच्चे जो है कहीं पर छाप भी लगाते हैं दीवालों में, खेलते हैं खेलते हैं। यह बहुत ही काम की औषधि है। इसका नाम ही बला है, अति बला, बल में भी बहुत ज़्यादा, यानी यह इसका जो गुण है अगर बताया जाए तो यह बल्य कारक है सबसे ज़्यादा, इसीलिए इसका नाम ही बला से है। यह स्निग्ध होता है, शीतल होता है, ग्राही होता है। यह रस में कटु होता है, थोड़ा कसेला होता है हल्का सा, और इसका स्वाद थोड़ा सा मधुर भी होता है और कसेला भी होता है। ये दोनों स्वाद इसमें पाए जाते हैं। और ये वात पित्त दोष को यह दूर करता है। शरीर में कहीं जलन हो रही है तो उसको दूर कर देगा। यह मूत्रल होता है, यानी अगर आपको पेशाब बहुत ज़्यादा हो, कहीं रुक रुक करके हो रहा है तो यह खोल करके उसको निकालेगा। जो थोड़ा थोड़ा टपक टपक के पेशाब होता है जिन लोगों को रुक रुक के, उसमें यह बहुत काम आता है। पथरी अगर आपको हो गई है तो उसमें यह बहुत काम आता है।
यह ग्राही होता है और इसे आसानी से आप ग्रहण कर सकते हैं। हल्का होता है, भारी नहीं होता है। इसकी पत्तियों का ही ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है। वैसे इसके फल का भी प्रयोग कर सकते हैं, इसकी जड़ का भी प्रयोग कर सकते हैं और इसके इसके डंठल का भी प्रयोग कर सकते हैं। मुंह धोने के काम आता है। दांत के रोगों के लिए भी यह बहुत ही अच्छा है। आप इसके, इसका दातुन बना सकते हैं और इसकी पत्तियों का रस से आप कुल्ला भी कर सकते हैं। तो दांत मसूड़ों से संबंधित कोई अगर परेशानी है तो ये दूर कर देता है। यह यौन विकार में भी बहुत काम आता है। चेहरे की सुंदरता बढ़ाता है। इस, इसके पत्तियों का काढ़ा पिया जाता है तो ये चेहरा को सुंदर बना देता है। ये सड़क के किनारे मिल जाता है आपको और कहीं जगह, कई जगह मिल जाता है जमा हुआ। तो इसको देख लें, अच्छा से पहचान लें, बहुत ही काम की चीज़ है यह। यह घाव को भरने में काम आता है। diabetes के लिए बहुत अच्छा है, जिनको शुगर की परेशानी है, इसकी पत्तियों का रस पिएं और पाँच पाँच पत्तियों का रस वयस्क पी सकते हैं सुबह शाम, और यह आपको दूर कर देगा diabetes को। हाँ, जिनके साथ इसको पिला मिला के पिलाया जाता है वो आप जान लीजिए, जामुन, जामुन की गुठली या छाल के साथ और नीम की पत्ती के साथ और घृत कुमारी के साथ उसमें यह मिला के पिया जाता है। diabetes में यह बहुत लाभकारी होता है। यह घुटने में जिनको दर्द है, चूँकि वात रोग को भी यह दूर करता है, तो घुटने में जिनको परेशानी होती है और जो घुटने के दर्द के लिए जो गरम-गरम दवाएं लेकर के परेशान हो जाते हैं, तो उनके लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि यह गर्म नहीं है और दर्द को भी दूर करता है और वातनाशक है, तो यह उसमें भी बहुत काम आता है। और जिनको पित्ती उछलती है, जलन होती है, आँखों में सिर में जलन होता है, तो उन, उनमें भी यह बहुत ही काम आएगा। तो यह औषधि के आपको मैंने कुछ गुण बताए हैं, अभी इसको आप ध्यान में रखिए। यह कृमिनाशक भी होता है, पेट में जो कृमि है उसको यह दूर कर देता है। उसके लिए आपको का सहारा लेना पड़ेगा, वायुविडंग के साथ आप इसे ले सकते हैं कृमिनाश के लिए।